शिक्षा में बेहतर सुधार करने के उद्देश्य से प्रदेश की हर जिला में जाकर नई शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर सुरेश सोनी प्रयास करने में जुट गए हैं। इसी कड़ी में हमीरपुर के पॉलिटेक्निकल कॉलेज बडू परिसर में जिला भर के स्कूलों के प्रबंधकों के लिए सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड चेयरमैन डॉक्टर सुरेश सोनी ने शिरकत की और स्कूल प्रबंधकों को शिक्षा में बेहतर सुधार के साथ पेश आ रही समस्याओं पर चर्चा की गई। चेयरमैन डॉक्टर सुरेश सोनी ने कहा कि मूल्यांकन केंद्रों की संख्या को डबल किया जा रहा है ताकि अच्छे से मूल्यांकन किया जा सके। उन्होंने कहा कि इस बार महिला परीक्षा केंद्र बनाए जाने की योजना है, जिसमें पूरा स्टाफ महिला का ही होगा। साथ ही स्कूलों में बच्चों को एडवांस में ही किताबें पहुँचने के लिए योजना बनाई है ताकि पढ़ाई बाधित न हो।
के अध्यक्ष के रूप में तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। एक है परीक्षाओं का संचालन करना अच्छे तरह से, दूसरा है मूल्यांकन अच्छी तरह से हो जाए और पाठ्यक्रम भी ठीक प्रकार से हो। परीक्षाओं का संचालन अभी हाल ही में होना है। सबसे पहले ये निर्णय किया गया कि क्यों ना जिला स्तर पर जाकर सारे जितने भी शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए अधिकारी हैं, शिक्षक हैं, उनसे बातचीत की जाए। यदि परीक्षाओं का संचालन अच्छे तरीके से करें, नकल को रोकना है, बेहतर माहौल बनना है तो उनके माध्यम से ही बन सकता है। कुछ प्रशासनिक व्यवस्थाएँ सीसीटीवी कैमरा लगाने की वो भी हो रही हैं, लेकिन विश्वास अंततः हमें शिक्षकों के ऊपर है, वहाँ पर प्रिंसिपल महोदय और हेडमास्टर पर है कि वो नकल को रोकेंगे, अच्छी से शिक्षा की व्यवस्था और नकल रोकने की व्यवस्था वहाँ पर करेंगे।
सोनी ने नकल को रोकने के लिए कहा कि नकल पर नकेल कसी जाएगी और इस बार फ्लाइंग स्क्वाड सीसीटीवी को खंगालने के साथ पूरी छानबीन करेंगे। साथ ही सीसीटीवी रिकॉर्ड को तलब करके पड़ताल की जाएगी। इसमें इससे पड़ताल की जाएगी कि इससे छेड़छाड़ तो नहीं की गई है।
लेकिन जो प्रशासनिक व्यवस्था हमने की है कि सर्विलांस होनी चाहिए, तो सर्विलांस में मेरा ये कहना कि बेनेवोलेंट सर्विलांस होनी चाहिए। सीसीटीवी जब भी कोई फ्लाइंग जाएगी तो पहले एक व्यक्ति, एक अधिकारी जो फ्लाइंग का होगा वो सीसीटीवी कैमरे का बैकअप देखेगा और वहाँ का कंसर्न्ड जो अध्यापक होगा, आईपी टीचर होगा उस स्कूल का, वो असिस्ट करेगा और सारा बैकअप दिखाएगा। उसे पता चल जाएगा कि अगर उसमें किसी बिजली पीछे से ही सप्लाई बंद है तब कैमरा बंद हुआ है या कैमरा जानबूझ के बंद किया गया है। और यदि इस प्रकार की कोई घटना होती है तो वहाँ के प्रमुख से, अध्यापक से या वहाँ के समन्वयक से पूछा जाएगा कि ये क्यों हुआ है।
शिक्षकों को दिए जाने वाले मूल्यांकन रेट पर चेयरमैन सोनी ने कहा कि मूल्यांकन रेट को बढ़ाने की बात बार बार मांग आ रही है और इस पर बोर्ड का वित्तीय स्थिति देखने के बाद ही इस पर कोई उचित फैसला लिया जाएगा। सोनी ने कहा कि फ्लाइंग स्क्वाड का रवैया आग्रहपूर्वक रहने के निर्देश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि बोर्ड की ओर से आदेश हैं कि बच्चों में फ्लाइंग का भय नहीं होना चाहिए और निर्णय लिया गया है कि एक सेंटर में दो से ज़्यादा फ्लाइंग नहीं भेजी जाएगी और फ्लाइंग पहुँचते ही रजिस्टर पर एंट्री करेंगे।
देखो कि मूल्यांकन का जो रेट है उसको बढ़ाने की बात तो बार बार आती है। 2017 में ये रेट्स बढ़े हैं। 2017 के बाद कितने हम रेट बढ़ा सकते हैं, हम जब फाइनेंशियल जो स्टैटिस्टिक्स है उसको देखेंगे। देखने के बाद अगर हम बढ़ा सकेंगे तो हम पर्याप्त मात्रा में बढ़ा देंगे, क्योंकि अध्यापकों को जितना प्रोत्साहन मिलना चाहिए उसको देने के लिए तैयार हैं, लेकिन स्टैटिस्टिक्स देखना पड़ेगा। मैंने ये कहा कि अगर फ्लाइंग स्क्वाड जाएँगे भी, उनका भी फ्लाइंग का रवैया होगा, बेनेवोलेंट होगा, आग्रहपूर्वक होगा। वहाँ धमकाना नहीं है किसी को सेंटर में, शिक्षक को नहीं धमकाना है, बच्चों को अनकंफर्टेबल वातावरण में नहीं ले जाना है, भयानक भयावह वातावरण नहीं बनाना है, बच्चों को कंजीनियल वातावरण देना। हाँ, ऐसा लगता है कि बच्चा नकल कर रहा है तो आग्रहपूर्वक उसका केस बनाना पड़े, उसको रोकना पड़े तो रोकना है, लेकिन ऐसा माहौल क्रिएट कर देना कि फ्लाइंग आए है, समथिंग डिफरेंट है, क्योंकि हमारा ये जॉइंट एफर्ट है और उस जॉइंट एफर्ट में बेनोवलेंस बनी रहे, मान सम्मान सबका बने रहे, इस प्रकार की सारी व्यवस्था देखेंगे। और पहले ऐसे मैंने देखा कि सेंटर में पाँच पाँच बार फ्लाइंग एक दिन में गई है, तो इस बार ये ऐसी व्यवस्था करेंगे कि एक सेंटर में दो से ज़्यादा बार फ्लाइंग ना जाए। वहाँ पर रजिस्टर पे एक फ्लाइंग ने अपनी एंट्री की, दूसरी ने की, तीसरी फ्लाइंग को अलाउड नहीं होगा वहाँ जाने के लिए। फ्लाइंग का पूरा स्ट्रक्चर हमने इस वक्त बदल दिया है, तो इस प्रकार सारा करेंगे और ये फ्लाइंग ऐसा कि भय का वातावरण वहाँ पर उत्पन्न ना हो, ऐसा सारा हम देखेंगे।